अब मैं आपको ऐसा साइन बनाने सिखाने वाला हूँ जिसे आप अपने दर्वाजे पे टांग सकते हैं और देखने वाला ये सोचता रह जाएगा कि आखर किस महान गारने से बनाया है चलिए अब जड़ा इस आर्ट इटैक स्टार पर निज़र डालते हैं इसके बीच में मैंने आपका बनाया सिंबल जो है और साथ में पैलेट अगर आपको ये स्टार बनाना है तो मैं आपको चिखाऊंगा बहुत ही असान तकनीक तो चलिए देखते हैं स्टार बनाने के लिए एक एरो बनाईए जो की उपर की तरफ पॉइंट करता हूँ इसके बाद इसके बेस में एक और छोटा सा एरो बनाईए वो भी उपर की तरफ पॉइंट करता हूँ फिर इधर इंगल बनाईए नीचे की तरफ पॉइंट करता हूँ सारे points एक जगह मिलेंगे और आपका star देखा, star बनाना कितना असान है मुझे पता है कि ये तरह आप अपने दोस्तों के सामने भी दिखाना चाहोगे है ना, तो चलिए, अब आगे बढ़ते हैं इस cardboard को एक पारदरशी plastic sheet से cover कीजिए कुछ इस तरह देखिए, यहां मैंने tape का इस्तमाल किया है इस से आपको इसके उपर star बनाने और निकालने में मदद मिलेगी क्योंकि आप इसे paper mesher से shape देने वाले हो अब मैं बताता हूँ इसे आप कैसे करेंगे तो इसके लिए आपको चाहिए newspaper के pieces, पानी और glue सबसे पहले newspaper के टुकड़ों को पानी के बोल में रखिए ध्यान रहे कि इन्हें पूरा दिन पानी में ऐसे ही रखें ताकि अच्छे से पानी सोख ले और अब आगे देखिए जब newspaper सारा पानी खीच लेगा तो इसे चलनी में रखिए और दबा कर सारा पानी निकाल लीजिए अच्छे से पानी निकालने के बाद पास में थोड़ा glue डालिए और इसे अपने हातों से अच्छी तरह मिलाईए इसे तब तक कुन दिए जब तक कि एक ठोस रूप न ले ले तयार होने के बाद हमारा पेपर मेशे कुछ ऐसा दिखेगा चलिए अब पेपर मेशे को स्टार की ड्रॉइंग पे लगाते हैं हातों से इसे ऐसे चप्टा कीजिए ताकि ये स्मूध हो जाए और हाँ इसकी टिप्स को कवर मत कीजिए इसे राउंड डी रहने दीजिए आइसक्रिम स्टिक और क्लू की मदद से फिगर को साफ, सुत्रा और सुंदर बनाईए ये ध्यान रखिए कि आप इसे अच्छे से चप्टा करें आखिर में पेपर मैशे सुखने से पहले पैंसल की मदद से स्टार के उपरी कोने में एक छेद बनाए पैपर मैशे के सुखने के बाद ये पत्थर की तरह सक्त हो जाता है सरा सोचिए दोस्तों, इस सिर्फ पेपर, ग्लू और पानी ही तो है अब बारी है दोस्तों अपने अंदर की छुपी कालाकारी दिखाने की तो जाईए और ले आएए अपने पेंट और पेंट ब्रशेज क्योंकि एक आर्टिस्ट का साइन है, हम बीच में एक सर्कल ड्रॉ करेंगे और बनाएंगे कुछ अलग-लग तरेके शेप चलिए, अब हम इसमें रंग भरते हैं यहाँ मैं क्रीन का इस्तमाल करूँगा और यहाँ पर्पल का देखा, यह कितना अच्छा लग रहा है आप वो कलर कॉम्बिनेशन का इस्तमाल कर सकते हैं जो आपको सबसे ज़ादा पसंद है और जो आपके पैटरूम के कलर के साथ मैं आज भी करता हो इस जगह पर मैं लाल कलर करूँगा अब मैं इस सरकल को सफेद रंग से भरूँगा आपको अभी पता चल जाएगा कि क्यों अब हम बाकी बच्चे स्टार को पीला कलर देंगे और पस समझो की काम हो गया इसे फिनिशिंग टच देने के लिए हम काले मारकर का इस्तमाल करेंगे अब सेंटर में मैं वो सिंबल बनाऊँगा जो होगी आपकी पहचान जो है आर्टिस का पेंट ब्रश और उसका पैलेट देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये अब किसी बड़े के मदद से इसे अपने बेटरूम के दरवाजे पर लटका दीजिए और देखना सब भी आपके बीचे और टोग्राफ लेने वागेंगे क्यों अरे भाई आप इतने बड़िया कलाकार जब बन गया है अब चलिए आपकी बारी है